यूपी की योगी सरकार किसानों की कर्ज माफी को लेकर गंभीर है चुनाओ प्रचार के दोरान प्रधानमंत्री नरेन मोधी और दूसरे बड़े नेताओं ने एलान किया था कि राज में अगर बीजेपी की सरकार बनती है तो किसानों की रिण माफी का फैसला कैबिनेट की पहली बैठक में लिया जाएगा काम किसानों की कर्ज माफी का करवा के रहूँगा ये मैं आपको बादा करणाओं इसी के तहत आज सूशना एवं जन संपर के विभाग उत्तर प्रदेश की और से जारी प्रेस विग्यप्ति के जरीए कहा गया कि किसानों के रिण माफी के विभिन प्रस्तावों पर राजी सरकार विचार कर रही है विग्यप्ति में कहा गया कि मुख्यमंत्री योगी आदित्तिनात के निर्देश अनुसार प्रदेश के वित्तराजमंत्री राजे शगरवाल राजी के सभी लगू और सीमान्त किसानों के बैंक को रिंड माफी और बजट तयार करने के लिए लगातार सम्मन्दित विभागों के वरिष्ट अधिकारियों के साथ बैठके कर रहे है राजी सरकार इस मामले में केंदर से कर्ज लेने पर भी विचार कर रही है चोटे और मंजोले किसानों के कर्स को माफ करने के फैसले से राजी सरकार पर 36,000 करोड का बोज पड़ेगा यानि राजी की कुलाम दनी का 8 फीस्दी हिस्सा उधर साथवे वेतनायों की संस्तुतियों के लागू होने की कारण राजी पर लगभग 25,000 करोड रुपे प्रतिवर्ष का अतिरिक्त वैभार आ गया है जिससे सरकार की मुश्किले बढ़ गई है ब्यूरो रिपोर्ट, एपी एन